आधरिने पधानमंत्री जी हमारे वोर्ड प्यू टेलविजन की तरफ से सबसे पहले मैं आपका स्वागत करती हूँ और आपने जो थोड़ा सा वक्त निकाल कर हमें इंटूवी देने के लिए हामी भरी है उसका मैत्ते है दिल से आपका शुक्रिया दा करना चाहती हूँ आपकी एलेक्शन्स जनवरी में आपने अनाउंस की है मैंने बिल्कुल नी अनाउंस की एलेक्शन्स जनवरी में होनी चाहिए कहते हैं आने वाले जनवरी में लेकिन किसी भी वक्त हो सकते हैं, खाली एक लिमिट है उसके बाद जिसके पहले करना हो क्या इसका मतलब भी भी हो सकता है कि आप midterm elections में में करवा लें? आप टीकी जाइस पर हमने सोचे ही नहीं है तो उसका क्या जबाब दे सकते हैं? हो सकते है मौसम आपको पसंदा है में का और हो सकते हैं, आप elections करवाएं? नहीं सब्चारण तो नहीं है उसके लिए लेकिन यूर फेमस पर स्प्रिंगिंग अप midterm elections में कभी तक नहीं हुआ? आप मैं पिछले कोई दो हफ्तों से यहां वेंकूवर से आई हुई हूई हूँ और देख रही हूँ, अख़वारों में पढ़ रही हूँ, पंजाब स्थिति के बारे में आप सारी सरकार भी बहुत चिनते थें, लोग बहुत चिनते थें, खासा पर बाहर वेंकूवर के पंजाब की असली स्थिति क्या है, उसके बारे में आप अपने शर्दों में कुछ बताईए है, स्थिति तो गंभीर है, वहां के एक राजनेतिक दल यानि अकाली दल ने कुछ मांगें रखी, कुछ धर्मिक मांगें, वो अधिकांच हमने मानने, कुछ ऐसी थी जो हमें ल समझ गए उस बात, एक मां ऐसी थी जो हम से संबंदित इतनी नहीं थी, और वो दूसरे कुछ राज्ज हैं भारत के वहां के और वहां के गुर्द्वारों के जैसे अपनी कमिटी या बॉर्द्स हैं उनका तो उस पे हमने कहा कि हमें कुछ खास इतराज नहीं है, लेकिन इ क्या नियम हैं और ये सब देखना होगा, उसके बाद कुछ दूसरी मांगें, राजने टिक समझ सकते हैं या जो भी पानी पर, जमीन पर, अब वो दूसरे राज्जों से समझ देते हैं जो आसपास के परोस के राज्ज हैं, तो जब तक वो भी राजी नहीं होंगे, तब हम तो कुछ कह नहीं सकते, दो दफ़े ऐसा एक और या निरने हम दे चुके हैं, अब वो माना नहीं गया, तो अकेले फिर हम फिर से दें, तो उसका कुछ उससे चीज दुलज हैगी के नहीं ये कह नहीं सकते, हमें लगता है कि कुछ इस समय कुछ एक्स्ट्रीमस वहां पर जोर पकड़ गए हैं, खासतोर से नौजवान कुछ, और जैसे आपने अख़बार में देखा होगा, वो मोटर साइकल पे जाके या किसी तरहीं से बहुत लोगों की मार रहे हैं, हत्या हो रहे हैं, थोड़ा उसमें कुछ फंडिवेंटलिजम भी है, क्योंकि हत्या जादा हुआतार सिक्षों की ही सिक्ष कर रहे हैं, तो अकाली जैसे जो एक आज की अखी अख़बार ने आया या घल शायद आया था, कि एक सिक्षवार वाला है, अकाली नहीं है, हमारी पार्टी कभी ने हैं विरोधी दल लेकिंबॉक तारो फ़िए निन्योप साइकल के अपने बहुंत hem Niza Ra though ननूहां उनूहां उसको पकड़ा کہ तुम्त्रवर्गॉ और लेकिन सिख होने के उपर वो उनकी ऐसी एक संस्था है जिसमें दूसरे लोग भी हैं, हिंदू, मुस्लिम, इसाई, जो हर एक अपने धर्म का पालन करता है, लेकिन ये लोग संग मिलते हैं, आप उसको कह सकते हैं, नैशनल इंटेग्रेशन की भावना से, या ये के मिलके कर सकते हैं, आपको ये भी मालूम है कि हमारे देश में कोई किसी भी धर्म का हो, वो दूसरों का आधर करता है, बिलकुल करता है, जैसे गुर्दवारों में बहुत से हिंदू जाते हैं, मुस्लिम्स के दरगाव में भी हिंदू जाते हैं, मुस्लिम्स हिंदू मंदिरों मे भी अकसब जाते हैं तो इसी काफी इन चीजों में यहां पे एक उदारता सी है और इस उदारता को देखते हुए खेरानी होती है कि क्यों इस तरह के अब जहां इतना बड़ा देश है इतनी बड़ी जनसंख्या है वहां यह प्रशन कभी कभी उठते हैं हमारी तो यही आशा है कि जो ठीक सोचने वाले हैं राश्ट जो हित सोचने वाले हैं वो इसके उपर उठेंगे और किसी तरह से हम इसको सुझा सकेंगे बाहर रहने वाले जो भारतिये हैं कि आपके विचार में इसमें कुछ मदद कर सकते हैं क्योंकि वो बहुत ज़्यादा एंक्शिस हो जात कि विलाए लंदन से कोई चाहिए थे लोग उनका इतनी गलत बातें फ्लाई जा रही थी पंजाब के बारे में और के वो लक्स बहुत ही परिशान थे लेकिन उन्हों जब असलियत बताई और यह भी कहा कि आपने से आप अपने तरफ से किसी को भीच के देखिए आए भी ह लोग कुछ तो यहां उन्हें इत्मिनान हुआ यहां से गए क्योंकि यह बिलकुल सच नहीं है कि सिख्खों के खिलाफ या अकालियों के लिए खिलाफ कोई भी नाइनसाफी है जाहिर है वर्किन उसका उल्टा ही कह सकते हैं क्योंकि वो औरों से कुछ जादे यागे हमत और योग्यता और शमता से और खास्तोर से इसलिए कि वो मेहनत करने वाली लोग हैं और आपने देखा है कि हमारे यह उंचे ओदे छोटे ओदे हर जगहें आप पाएंगे उन लोगों को हर गाव में बाएंगे हर प्रांथ में पाएंगे तो इसे यह बात कहने बिलकु को यसी बात करना के राश्ट के विरुद्मियों होती है वो चीक नहीं है लेकिन अगर इस तरह से बाच्चीत लंबी होती चली गई तो यह मार कार्ट तो होती जाएगी जिन लोगों को मारा जा रहा है वो तो बिलकुल इनुसल्थ है वो बिलकुल नेतोश है लेकिन बात अब दंबी क्या होगी हम तो खतक ही कर सकते हैं तो इसलिए सब को सौचना है कि इतना हो सकता है यहा दूसरे लोग मुझसे नाराज है कि इतना क्यों मागने लिया हर्याना में भी कुछ हूआ लो उसका एक रियाक्शन हुआ जो पंजाब में पहले हुआ ता इसको बरी मु आप जब दुबारा एलक्षिन के बाद आएंगे आफिस में तो कौन से ऐसे करिक्रम हैं जिन पर आप ज़्यादा एंफसिस देंगी अब देखी पहले तो चुनाओ का क्या नतीजा होगा ये कोई पहले से कहनी सकता है माल लीजी आपा जाते हैं और दूसरा दूसरी बात यह है कि हमारी एक बहुत पश्ट और साफ नीती है और वो नीती है कि अपने देश को हम मजबूत बनाएं इसलिए नहीं कि किसी और को धंकी दें या किसी पर हम हावी होना चाहते हैं दबाव डालना चाहते हैं वेगिन इ कि इतने बड़ी समस्या हैं कि उनका समाधान करने के लिए हमें अपनी ताखत ही चाहिए यह बहुत बड़ा देश है और इतने बड़ी जन संख्या को कोई बाहर का मदद ने कर सकता है कि इतना भी धनी और देश वो हमें नहीं कर हमें खुद ही अपने पैह पे पिख़गा होना है इसलिए हम ताख़त चाहते हैं अच्छा अब ताख़त कई तरह एक तो एक इसके माने सब को एक होना चाहिए अनिक धर्मनिक भाशा यानिक प्रांत जातियां दूसरे ये के गरीबी हटानी है क्योंकि गरीबी एक तो वैसे भी दुख और शर्म की बात है मानफता का प्रशन है लेकिन संग संग एक देश को कमजोर करने की चीज़ है क्योंकि जो गरीब है वो अपनी ताखत या योगता देश के सेवा में नहीं डाल सकते हैं तो मुख्य काम तो हमारा ये है देश को मजबूत बनाना और गरीबी दूर करने असल में तो मजबूत बनाना है न कि अगर जिसम आजादी को हम अपने रख सकें उसके लिए हमें सामपरदायकता भी हतानी है अंदर श्वास भी हताना है गरीबी हतानी है और गरीबी हताने के लिए उत्पादन बढ़ाना है तो और हमारे जो लोग रहते हैं उनको देखना है कि उनकी जो आवश्चक वस्तू है जाए खाना, कप्रा, घर, शिक्षा, स्वास का प्रबंद ये सब चीज़े मिले तो इस नीती के बाहर तो जाई नहीं सकते हैं इसी को हमें करना है साथ-साथ क्योंकि हम मानते हैं कि अगर दुनिया में कुछ दूसरे, कुछ गरबर हो जानी विश्वयुद हो तो उसका भारी प्रभाव हम पर पड़ेगा इसलिए हम विश्वशान्ती, विश्वमाइत्री और खास तोर से जो हमारे जैसे विकास चील देश हैं वो मिलके सहयोग करें एक दूसरे से और हम लोग और दूसरों से भी मतलब विकसद देश जो हैं उनके संग भी दोस्ती करने आजकर की दुनिया में कोई लोग अलग नहीं रह सकते हैं सब को एक दूसरे से कुछ चाहिए और कुछ देने को हैं तो इस तहें से हमें तो जो हमारा आज का नव्यूवक वर्ग है उसके लिए आप आने वाले कुछ वर्षों में क्या देख रही हैं वो क्या योग दान देंगे आप उनको कैसे फोसी कर रही हैं आपनी इन पॉलसी में अब हम तो आशा ही करते हैं कि वो ठीक रस्ते पर चलेंगे और बनाने के रस्ते पर चलेंगे तोड़ने के रस्ते पर नहीं उमीद यही है और हमारे स्वभाग्या है कि भारत की जनता जो है उसका दिल बहुत मजबूत है और सहन शक्ती भी है और यहां बहुत नौजवान हमारे बहुत बड़े-बड़े साइंटिस्ट ग्यानिक बनी हैं इंजिनियर डाक्टर त्यादी जो आपके मुलक और दूसरे देशों भी गए हैं तो हम तो चाहते हैं कि वैसे और वैसे बहुत और हैं यहां पर तो सब लोग मिलके काम करेंगे तो जरूर एक नया भारत बन सकेगा और उमीद करते हैं कि वह बहुत ही सुखत भारत होगा राजीव जी इसमें क्या रूल अदा करेंगे जब आप अब देखें लोगो क्या करना चाहते हैं आप उनस कैबनेट पर लाएंगे तो सही अब दिखी मुझे तो पते ही मैं कैबनेट बनाओंगे कैनी बनाओंगे आप तो बहुत आगे खूद रहें एक कदम हमेशा आगे रहना अच्छा रहता है उसे क्या होता है क्या प्लैन कर सकते अच्छे तरह से मैं दूर दर्शिन के बारे में दो तिन सवाल पूछना चाहरी थी हम कैनेडा में प्रोग्राम जो करते हैं अक्सर हम जाहते हैं कि भारत की सभ्वेटा को वहां पर हम ज्यादा प्रकाश कर सके हमारे जो बच्चे हैं वो भी उस सभ्वेटा से कुछ स सीख सेकें कुछ जाने लेकर अक्सर हम देखते हैं कि आपके यहां भारत में टेलेविजिन इतना स्ट्रॉंग टूल है उसे अच्छी तरह से इस्तेमान नहीं किया जा रहा है मैंने कल व्राष्टरपती जी के जो समवाद रहा उसमें सुना कि जो सेटलाइट्स हैं उनके जरिए 70% लोगों तक प्रोग्राम पहुंचेंगे लेकिन उन प्रोग्रामों का स्तर उंचा करना भी शायद उनके लिए बहुत जरूरी है क्योंकि हम जब बाहर प्रोग्रामों देखते हैं तो कुछ इस तरह के प्रोग्राम नहीं लगते कि उन्हें लेके बाहर दिखाया हम कोशिश तो कर रहे हैं उनको सुधारने की हमारे लिए तो एक नई चीज है और है जरूर एक बहुत प्रोग्राव शीर लेकिन उतना यहां इसका प्रोग्राव नहीं है जित्ते जैसे अमरीका में है तो कि अमेरिका में आप कोई भी प्रोग्रम देखिए उसमें हमेशा यह बात होगी, we Americans, we Canadians इस तरह की कोई चीज हमारे यहां पर इस तरह की प्रोग्रम मैंने देखे नहीं अभी तक कोई भी यह सच है लेकिन देखिए आप उन देशों में जो राष्ट्रिता की मैं यह नहीं कह रही हूँ कि यहां कम है लेकिन यह क्या आश्चर यह जनक नही हैं कि गांधी फिल्म बाहर वाली ने क्यों बनाया लेकिन यहां वाली ने किसी ने कभी कही नहीं बना नहीं और कुछ थोड़ा बहुत हमने जब कोशिच भी की तो किसी ने ज़रा भी उसमें रुची या दिल्चस्पी नहीं दिखा इसका कारण क्या है अब यह मुझे फिल्म वालों से आप अखरी सवाल आप से एक वापर से पंजाब के बारे में करना चाहती हूं अक्सर हम अख़बारों में पड़ते हैं खासता पर जब बाहर के मुल्कों में रहते हैं तो जैसे आपने पहले भी कहा अख़वाहें वहां पर बहुत जादा पहल जाती हैं और उन अफ़ाओं उनको अफ़ाहें ले लीजे यह सचों चोंचों सही घटनाए हैं कि इन में बाहर के देशों का बहुत बड़ा हाथ है कि भारत की जो एक ता है वो टूटे पंजाब एक अलग प्रांथ बने ताकि जो बाहर के इंट्रेस्टेट पार्टी हैं वो आके भ लगो लोग चाहते हैं वैसा हम करें उस रस्ते पे चलें तो ऐसे लोग तो हमेशा कुछ दखल देते हैं पंजाब में कहां तक दखल है यह कहना मुश्किल है लेकिन यह आपने भी देखा होगा कि ऐसे जो कुछ ऐसा मूवमन्ट एक चला है अंदोलन उसके जारातर दफ्त और यह सब भाहर हैं वहार के देशों में चाने डर में भी है कुछ यॉरोप के दो तिन देशों में है पधान मंत्री जी मैं आपका तही दिल से शुक्रिया आदा करती हूँ कि आपने अपने बहुत ही बीजी वक्त में से हमारे कुछ चुपते हुए सबालों का भी आपको नोबेल प्राइस के लिए नमिनेट किया गया है मेरे तरफ से बनकूवर के रहने वाले हमारे सब मित्रों को मेरी शुक्रिया आदरिने पधान मंत्री जी हमारे वोल्ड व्यू टेलविजन के तरफ से सबसे पहले मैं आपका स्वागत करती हूँ और आपने जो कि एलक्शन जनुंवरी में होनी च아हिए, कहते हैाए, आने वाले जनुवरी में लेकिन अब होता है लेकिन किसी वी वक्त हो सकते ही हर खाली एक लिमित है उसके बाद जिसके पहले करना हो क्या इसका मतलब ये भी हो सकता है कि आप मिड्टरम इलक्शन में में करवालें? आप अपती थी ज्याईश पर मने सचे लिए तो क्या जवाब दे सकता है? हो सकता है मौसम आपको पसंद है महीका, और हो सकता है आप इलक्षन करवाएं? कोई कारण तो नहीं है उसके लेकिन ये फेमस फॉर स्प्रिंगिंग अप मिड्टम अलक्शन तुभी तक नहीं गवा आप मैं पिछले कोई दो हफ्तों से यहां वेंकुवर से आई हूई हूई हूँ और देख रही हूँ अखबारों में पढ़ रही हूँ पंजाब स्थिति के बारे में आप सारी सरकार भी बहुत चिनते थें लोग बहुत चिनते थें खासा पर बाहर वेंकुवर के लाके में जो हमारे पंजाबी भाहिए भाहिए रहती है वो भी बहुत चिनते थें पंजाब की असली स्थिति क्या है उसके बारे में आप अपने वहां के एक राजनेतिक दल यानि अकाली डल ने कुछ मांगें रखी, कुछ धर्मित मांगें, वो अधिकांच हमने मानने, कुछ ऐसी थी जो हमें लगा कि हम नहीं मान सकते हैं, लेकिन ऐसा ही हमें लगा कि वो समझ गए उस बात, एक मांग ऐसी थी जो हमसे संबंदित इतनी नहीं थी, और वो दूसरे कुछ राज्ज हैं भारत के वहां के और वहां के गुर्दवारों के जैसे अपनी कमिटीज या बॉर्ज हैं उनका तो उसको उसको हमने कहा कि हने कुछ खास इतराज नहीं है, लेकिन इन सब लोगों से बात करना होगा, स्केट के क्या नियम हैं और यह सब देखना होगा, उसके बाद कुछ दूसरी मांगे, राजनितिक समझ सकते हैं या जो भी पानी पर, जमीन पर, अब वो दूसरे राज्जों से संबंदित हैं जो आसपास के परोस के राज्ज हैं, तो जब तक वो भी रा दें तो उसका कुछ उससे चीज जलज हैगी के नहीं यह कहनी सकते हमें लगता है कि कुछ इस हमें कुछ एक्स्ट्रीमिस वहां पर जोर पकड़ गए हैं, खास दोर से नौजवान कुछ और जैसे आपने अख़बार में देखा होगा, वो मोटर साइकल पर जाके या किसी या दो आपके तर तारी से बहुत लोगों की मार रहे हैं, खत्या हो रही हैं, खत्या हो रही हैं, यह थोड़ा उसमें कुछ फंडिवेंटलिजम भी है, क्योंके हत्या जादाथ तर सिख्खों की ही सिख्ख कर रहा हैं, तर अकाली लोग, अब जैसे जो एक आज की अखबा वाला है, अकाली नहीं है, दूसरी हमारी पार्टी कभी में है विरोधी दल का है लेकिन उसकी दाड़ी नहीं है। वो मोटसाइकल पर अपने भाई के संग जा रहा था भाई की दाड़ी है, तो वहां उसको पक्ड़ाके तुम गदार हो और उसको गोली से माट डाला ह। हानался कर दोसुरे भी और इस हमारी न तो हरी धरन में कई स7 हो जाते हैं वो जा ग्रतिक हैं सिक्वार करें लेकें अब अपने धर्म से enroll को irritated लेकिन सभाने के उपर वो उनकी ऐसी एक संस्था है जिसमें दोसे लोग udah भी हிंदू मुस्लिम, इसाई, जो हर एक अपने धर्म का पालन करता है, लेकिन ये लोग संग मिलते हैं, आप उसको कह सकते हैं, नैशनल इंटेग्रेशन की भावना से, या ये के मिल के मेडिटेशन करते हैं, ऐसी प्राथनाए करते हैं, जिसमें सब जोड़ सकें, इसके माइन नहीं कि अपना धर्म छोड़ा, लेकिन अपना धर्म भी है, और उसके उपर कुछ चीज है, जो दूसरों को से मिल के कर सकते हैं, आपको ये भी मालूम है कि हमारे देश में कोई किसी भी धर्म का हो, वो दूसरों का आधर करता है, बिलकुल करता है, जैसे गुर्दवारों में जरानी होती है कि क्यों इस तरह के हो रही है, अब जहां इतना बड़ा देश है, इतनी बड़ी जनसंख्या है, वहां ये प्रशन कभी कभी उठते हैं, हमारी तो यही आशा है कि जो ठीक सोचने वाले हैं, राष्ट हित सोचने वाले हैं, वो इसके उपर उठेंगे, और कि इसी तरह से हम इसको सुलजा सकेंगे, बाहर रहने वाले जो भारतिये हैं कि आपके विचार में इसमें कुछ मदद कर सकते हैं क्योंकि वह बहुत जादा एंक्शिस हो जाते हैं, बहुत जादा अपसेट हो जाते हैं, जब इस तरह कि वह खबरें पढ़ते हैं, सुनते हैं उनका क्या योगदान हो सकते हैं? यहां से क्योंकि यह बिलकुल सच नहीं है कि सिक्खों के खिलाफ या अकालियों के भी खिलाफ कोई भी नाइनसाफी है जाहर है वजकिन उसका उल्टा ही कह सकते हैं क्योंकि वो औरों से कुछ जादा यागे बढ़े हैं अपने हिम्मत और योग्यता और ख्रमता से और खास आणूछे लोगों को हर गाव में बाएंगे हर प्लांत में बात कहना ब्लकुल गलत है। 강छे जो कि हमारा केहना ये है कि कोई भी मांग उस्के मात्चीत हो लेकिन माह कास ये सांविधान का अपमान करना ये को ऐसी बात करना कि राश्र के विरुद्श में होती है जरुद जर्किन अगर ये बातशीत लंबी होती चली गई तो ये तो होती जाएगी जिन लोगों को मरा जा रहा है वो तो बल्कूल इन उसन भेंदे ने डिल्कूल जागेए लेकिन बात लंबी क्या होगी हम तो कुछ ह चद्ध तक ही कर सकते ही थी के तो निय। तो इसलिए सब को सौचना है कि इतना हो सकता है, कितना नहीं है कि एक मांग मांगने से अगर और स्थिती बिगर्टी है तो किसी का लाब ने होता है आप जब दुबारा इलक्षिन के बाद आएंगे आफिस में तो कौन से ऐसे करिकरम हैं जिन पर आप ज़्यादा एंफसिस देंगे अब देखी पहले तो चुनाओ का क्या नतीजा होगा ये कोई पहले से कहनी सकता है और दूसरा दूसरी बात ये है कि हमारी एक बहुत पश्ट और साफ नीती है और वो नीती है कि अपने देश को हम मजबूत बनाएं इसलिए नहीं कि किसी और को धंकी दें या किसी पर हम हावी होना चाहते हैं दबाव डालना चाहते हैं ये इसलिए कि यहां के इतने बड़ी समस्या हैं कि उनका समाधान करने के लिए हमें अपनी ताखत ही चाहिए यह बहुत बड़ा देश है और इत्ते बड़ी जन संख्या को कोई बाहर का मदद ने कर सकता है कितना भी धनी और बड़ा देश हो वो हमें ने कर हमें खुद ही अपने पैर पे ख़ड़ा होना इसलिए हम ताकत चाहते हैं अच्छा अब ताकत कई तरिफी एक तो एक इसके माने सबको एक होना चाहिए अनिक धर्म अनिक भाशाय अनिक प्रांत जातिया दूसरे यह के गरीबी हतानी है क्योंकि गरीबी एक तो वैसे भी दुख और शर्म की बात है मानफता का प्रेशन है लेकिन संग संग एक देश को कमजोर करने की चीज़ है यह क्योंकि जो गरीब है वो अपनी ताकत या योगता देश के सेवा में नहीं डाल सकते तो मुख्य काम तो हमारा यह है देश को मजबूत बनाना और गरीबी दूर करने असल में तो मजबूत बनाना है न कि अजिसम आजादी को हम अपने रख सकें उसके लिए हमें साम प्रडायक्ता भी हतानी है अंदर इश्वास भी हताना है गरीबी हतानी है और गरीबी हताने के लिए उतपादन बढ़ाना है तो और हमारे जो लोग रहते हैं उनको देखना है कि उनकी जो आवश्यक वस्तू है जा खाना, कपड़ा, घर, शिक्षा, स्वास का प्रबंद ये सब चीजे मिले तो इस नीती के बाहर तो जाही नहीं सकते हैं इसी को हमें करना है साथ साथ क्योंके हम मानते हैं कि अगर दुनिया में कुछ दूसरे, कुछ गरबर हो जानि विश्वयुद हो तो उसका भारी प्रभाव हम पर पड़ेगा इसलिए हम विश्वशान्ती, विश्वमाइट्री और फास तोर से जो हमारे जासे विकास शील देश हैं वो मिलके सहयोग करें एक दूसरे से और दूसरों से भी मत्त्रा विकसित देश जो है उनके संगी दोस्ती करें आजकर के दुनिया में कोई लोग अलग नहीं रह सकते हैं सब को एक दूसरे से कुछ चाहिए और कुछ देने को तो इस तहे से हमें तो जो हमारा आज का विक वर्ग है उसके लिए आप आने वाले कुछ वर्षों में क्या देख रही हैं वो क्या योग दान देंगे आप उनको कैसे फोसी कर रही है अपनी इन पॉलसी में अब हम तो आशा ही करते हैं कि वो ठीक रस्ते पे चलेंगे और बनाने के रस्ते पे चलेंगे तोडने के रस्ते पे नहीं उमीद यही है उमीद यही है और हमारे स्वभाग्या है कि भारत की जनता जो है उसका दिल बहुत मजबूत है और सहन शक्ती भी है और यहां बहुत नौजवान हमारे बहुत बड़े बड़े साइंटिस्ट विग्यानित बनी हैं इंजिनियर डाक्टर त्याजी जो आपके मुलक और दूसरे देशों में गए हैं तो हम तो चाहते है कि वैसे और वैसे बहुत और हैं यहां पर तो सब लोग मिलके काम करेंगे तो जरूर एक नया भारत बन सकेगा और उमीद करते हैं कि वह बहुत ही सुखत भारत होगा राजीव जी इसमें क्या रूल अदा करेंगे जब आप दुबारा एलेक्शन जीत कहेंगे तो मुझे क कि आम अगे मांगेरे तो बहुत आगे कूद रहिए एक कदम हमेशा अगे रहना अच्छा रहता है उसे क्या हो आतец क्या प्लान कर सकते इछू आछे तरह वैं मैं दूर दरशीन के बारे में दूर तिन सवाल पुशना चारी थी हम obligations. करने अक्सर हम चाहते हैं कि भारत के सभ्यटा को बहां से आपके यहां भारत में टेलीसिन इतना स्ट्रॉंग .. तूर जए उसे अच्छी तरह से करना भी शायद उनके लिए बहुत जरूरी है क्योंकि हम जब बाहर प्रोग्रम देखते हैं तो कुछ इस तरह की प्रोग्रम नहीं लगते की उन्हें लेके बाहर दिखाया जा सके हम कोशिश तो कर रहे हैं उनको सदावने की हमारे लिए तो एक नई चीज है और है जरूर एक एक बहुत प्रभाव शीर लेकिन उतना यहां इसका प्रभाव नहीं है जित्ते जैसे अमरीका में है तो कि अमरीका में आप कोई भी प्रोग्रम देखिये उसमें हमेशा यह बात होगी वी अमेरेकन वी कनेडियन इस तरह की कोई चीज हमारे यहां पर इस तरह के प्रोग्रम मैंने देखे नहीं अभी तक कोई भी यह सच है लेकिन आप उन देशों में जो राष्ट्रिता की मैं यह नहीं कह रही हूं कि यहां कम है लेकिन यह क्या आश्चर जनक नहीं है कि इत्ते बरस हो गए लेकिन यहां कि किसी फिल्म बनाने वाले ने यह सोचा भी नहीं कि हमारे राश्चर अंदोलन पर फिल्म बनाए या राश्चर नेता पर बनाए बहुत से लोग शिकायत करत तो फिल्म वालों से आपके अखरी सवाल आप से एक वाइपर से पंजाब के बारे में करना चाहती हूं अक्सर हम अखबारों में पढ़ते हैं खासतर पर जब हम बाहर के मुलकों में रहते हैं तो जैसे आपने पहले भी कहा अफवाहें वहां पर बहुत जादा फैल जाती हैं और उनको अफवाहें ले लिजे यह सचों जो सही घटनाए हैं कि इन में बाहर के देशों का बहुत बड़ा हाथ है कि भारत की जो एकता है वो टूटे पंजाब एक अलग प्रांथ बने ताकि जो बाहर के इंटरेस्टेट पार्टीज हैं वो आके भारत को तंग करें या उसकी प्रगती में रोड़ा आतका हैं यह कहां तक सही है अग्रती में तो कोई रोड़ा शायद नहीं डालना चाहता है लेकिन यह सच है कि कुछ ऐसे तपखे बाहर हैं जो चाहते हैं कि भारत की जो स्वतंतर नीती ना उत्तिस्वतंतर नर रहे जो वो लोग चाहते हैं वैसा हम करें उस रस्ते पे चलें तो ऐसे लोग तो हमेशा कुछ दखल देते ही रहते हैं अब पंजाब में कहां तक दखल है यह कहना मुश्किल है लेकिन यह आपने भी देखा होगा कि ऐसे जो कुछ ऐसा मूवमन्ट एक चला है अंदोलन उसके जाज़ातर दफ्तर और यह सब चीज़ें सब बाहर हैं बाहर के देशों में चाहिए कैनेडा में ली है कुछ यॉर्प के दो तिन देशों में है पधान मंत्री जी मैं आपका तही दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपने अपने बहुत ही बीजी वक्त में से हमारे कुछ चुपते हुए सवालों का भी चबाब दिया वेंकूवर की सभी जनता के तरफ से वोल्ड वीउ टेलिविजन के तरफ से बहुत बहुत शुक्रिया और मैं कामना करती हूँ कि यह जो आने वाला वर्ष है और बहुत जाने वाले वर्ष भारत के लिए बहुत सुखत वर्ष हो और आपको मुबारक पात भी देना चाहते हूँ क्योंकि आपको नोबेल प्राइस के लिए नमिनिट किया गया है मेरे तरफ से लनकूवर के रहने वाले हमारे सब मित्रों को ने शुब कामना है शुक्रिया